हम रूसी सहित्य की गूर्ड प्रतिभा को उजागर करने वाले फ्योडोर दोस्तोवस्की पर एक श्रिंखला शुरू करने जा रहे हैं। साथ शुरू करें और दोस्तोवस्की की उत्कृष्ट कृतियों की कालातीत प्रासंगिक्ता की खोज करें। फ्योडोर दोस्तोवस्की के साहित्य की सम्रिध्ध, रहस्यमय और रोमान्चित दुनिया में आपका स्वागत है। परिचय, रूसी साहित्य के विशाल परिद्रश्य में, एक व्यक्ती एक विशाल विशालकाई की तरह खड़ा है। उसका काम मानव आत्मा और समाज के इंतहस्थल की भूलबुलेया है। वह शक्सियत हैं फ्योडोर दोस्तोवस्की, एक साहित एक दिगगज जिनकी रचनाय पीवी दर पीवी पाथकों को आकरशित और उतेजित करती रहती है। 11 नवंबर, 1821 को मौस्को में जनमें दोस्तोवस्की का जीवन उतना ही उत्थल पुत्थल भरा और जटिल था जितना की बाद में उनके द्वारा बनाए गए पात्र। गरीबी और त्रासदी के साथ उनके शुरुआती संघर्ष से लेकर मानवी अस्थिती में उनकी गहन अंतर ग्रिष्टी तक दोस्तोवस्की की यात्रा प्रतिकुल परिस्थितियों में लचीलेपन और आत्मिरिक्षन की शक्ती का एक प्रमान है। प्रारंविक जीवन और प्रभाव। दोस्तोवस्की के प्रारंविक वर्ष कर्थिनाई और उथल पुथल से भरे हुए थे। एक डॉक्टर का बेटा दोस्तोवस्की एक वित्तिय अस्थिर्ता से ग्रस्त घर में बढ़ा हुआ। प्रमानिकों और लेखकों के कारियों में डुबो दिया। ये शुरुआती प्रभाव उनके लेखन पर एक अमित छाप छोड़ता है। जिससे उनके कारियों में मनोवग्याने गहराए। सामाजिक कालोचना और अस्तित्व संबंधी चिंता का मिश्रन होता है। जेल और धार में कास था। दोस्तोवसकी को 1849 में पैटराशिवस की सकल नामक एक राजनीतिक समूह में शामिल होने के कारण जेल में डाल दिया गया था। समूह, जिसमें राजनीतिक और सामाजिक विचारों पर चर्चा और बहस करने वाले उदारवादी बुद्धी जीवी शामिल थे। को रूसी अधिकारियों द्वारा विधवनसक माना गया था। दोस्तोवस्की को सरकार विरोधी समझी जाने वाली गतिविदियों में भाग लेने के आरोप में गिरफतार कर लिया गया और फाइरिंग दस्ते द्वारा मौत की सजा सुनाई गई। हाला की अंतिम क्षन में उनकी सजा को साइबेरिया जेल शिवेर में चार साल की कड़ी मेहनत और उसके बाद साइबेरिया में चार साल के निर्वासन में बदल दिया गया था। इस अनुभव का दोस्तोवस्की पर गहरा प्रभाव पड़ा, जिसने उनके विश्वद्रिष्टिकों को आकार दिया और उनके बाद के सहितिक कारियों को प्रभावित किया। अप्राद और सजा, और The House of the Dead, जैसे कारियों में, जो अप्राद, मोचन और बुराई की प्रकृती के विशयों का पता लगाते हैं। जेल में उनके समय ने उनकी धार्मिक आस्था को भी गहरा किया और उनके लेखन में अस्तित्व संबंधी और दार्शनिक प्रशनों की खोज में योगदान दिया। साहित्यक, करियर और प्रमुख कार्य, दोस्तोवस्की का साहित्यक करियर उननीसवी सदी के मध्य में शुरू हुआ, जो रूस में महान राजनीतिक और सामाजिक उथल पुथल का समय था। उनके पहले उपन्यास, पुवफोक, 1846, को गरीबी और सामाजिक असमानता के जीवन चित्रन के लिए आलोजनात्मक प्रशन सामिली। हाला की, यह उनका बाद का काम था जिसने रूस के प्रमुख उपन्यासकारों में से एक के रूप में दोस्तोवस्की की प्रतिष्ठा को मजबूत किया। Crime and Punishment, 1866, इसमें दोस्तोवस्की ने उबेमेंश में अपने नीचे के विश्वास के कारण हत्या के लिए प्रेरित एक युवा चात्र के दिमाग में अपराद, मुक्ती और नैतिक्ता की प्रकृती के विशेयों की खोज की। The Brothers करमाजोव, 1880, जिसे व्यापक रूप से दोस्तोवस्की की महान रचना माना जाता है। एक विशाल महाकाव्य है जो आस्था। संदेह और ईश्वर के अस्तित्व के शाश्वत प्रशनों से जूजता है। करमाजोव भायों के अशांत जीवन के माध्यम से, दोस्तोवस्की ने रूसी समाज का एक ज्वलंत चित्रचित्रित किया है। जो बेजोर मनोवे ज्ञानिक तीक्षुन्ता के साथ मानव स्वभाव की गहराई की जाच करता है। दार्शनिक विशय वस्तू और विरासत। दोस्तोवस्की की कृती के केंद्र में अस्तित्व संबंधी और आध्यात में क्विशयों के साथ गहरा जुडाव है। स्वतंत रिच्छा, नियतिवाद और गुराई के अस्तित्व की उनकी खोज उनके समय की नेतिक और दार्शनिक दुविधाओं में आजीवन व्यस्तता को दर्शाती है। इसके अलावा, धारा चेतना कथा और मनोवे ज्याने की अथार्थवाद के उनके अग्रणी उप्योग में लेखकों की भावी पीरियों के लिए आधार तैयार किया, जिसने काफका, एलबर्ट कामू और फ्रॉइड जैसे लेखकों को प्रभावित किया। निशकर्ष, फ्योदोर दोस्तोवस्की की विरासत मानव आत्मा के अंधेरे स्थानों को रोशन करने की साहित्य की स्थाई शक्ती के प्रमान के रूप में कायम है। आईए हम स्वयम महान रूसी लेखक के शब्दों को याद करें। मनुष्य एक रहस्य है। यदि आप अपना पूरा जीवन इसे सुझाने में बिता देते हैं। तो यह मत कहिए कि आपने अपना समय बर्बाद कर दिया। मैं खुद को इस रहस्य में व्यस्त रखता हूँ क्यूंकि मैं एक आदमी बनना चाहता हूँ। धन्यवाद। आशा है आपको फ्योदोर दोस्तोवस्की का परिचे पसंद आया होगा। हम आने वाले। एपिसोड में दोस्तोवस्की के साहिते की गूर प्रतिभा को उजागर करेंगे और उनकी रचनाव को समझेंगे। इ यदि आप हमारी मेहनत की सराहना करते हैं तो क्रिपया इस पोस्ट को लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।